एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप MA1st year में हैं और आपने क्या गृह विज्ञान ले रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला और वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मज़ा भी आने वाला। वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हम बात करने वाले हैं गृह विज्ञान का 2016 में जो पेपर आया था वो किस प्रकार से आया था, उसी के बारे में चर्चा करेंगे। बात करें, ये प्रथम प्रश्न पत्र है मेरे प्यारे दोस्त, और प्रथम प्रश्न पत्र का नाम क्या है, आहार एवं पोषण विज्ञान। इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में आकर के सारे लोग पूछते रहते हैं सर ये कौन सी यूनिवर्सिटी का है, तो ये सिद्धा ओ सॉरी अवध यूनिवर्सिटी, लखनऊ यूनिवर्सिटी और राजस्थान, ऐसे एक दो और यूनिवर्सिटी से इसका जो सिलेबस है वो मैच करता है, प्रश्न पत्र मैच करता है। आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, आहार एवं पोषण विज्ञान आपको पढ़ना पड़ेगा, आप किसी भी यूनिवर्सिटी में हो। बस फर्क ये है जो आपको प्रथम प्रश्न पत्र में यहाँ पे मिल रहा है, हो सकता है वहाँ पे द्वितीय प्रश्न पत्र या तृतीय या पंचम प्रश्न पत्र में आपको मिले, ठीक है। इसी हिसाब से आप इन सारी चीज़ों को देखते रहिए, ठीक है। बस आपको घबराने की ज़रूरत नहीं, पढ़ना तो आपको सब कुछ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बात करें प्रश्न पत्र को तीन भागों में विभाजित किया जाता है मेरे प्यारे दोस्त। पहला तो खंड आ, दूसरा खंड बा और तीसरा खंड सा, ठीक है। बात करें आपके तो खंड आ है, आ में मेरे प्यारे दोस्त आपको अति लघुत्तरीय प्रश्न दिए जाते हैं, जैसा कि यहाँ पे आपको एक नोट करके दे दिया जाएगा और इसमें लिखा है सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, मतलब आपको एक भी प्रश्न नहीं छोड़ना है, क्योंकि जो प्रश्न नंबर एक है इसमें आपको दस प्रश्न दिए जाएंगे और दसों प्रश्न को आपको बताना रहेगा, ठीक है। आगे कह रहा है प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है क्या लगभग, और उसके बाद लिखा है पचास शब्दों में हो, मतलब लगभग का मतलब हो गया आप पैंतालीस भी कर सकते हैं, पचपन भी कर सकते हैं, साठ भी कर सकते हैं, अड़तालीस भी कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि पचास पे ही, जैसे आपका मे पे पहुंचे पचास शब्द पूरा हो गया तो आप मे पे छोड़ दो, नहीं, मे पूरी बात आप अपनी पूरी कर सकते हो, उसके लिए आपको साठ सत्तर शब्दों की जरूरत पड़े वो आप कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा पचास से कम मत कीजिएगा, क्योंकि आप यूपीएससी का तो पेपर दे नहीं रहे हैं। वहाँ के टीचर क्या होते हैं, देखते हैं कितना पेपर बच्चे ने कितना लिखा है, अच्छा खूब लिखा है, पूरा नंबर दे देंगे, ठीक है। अगर देखेंगे बच्चा कितना लिखा, अरे पचास से कम शब्द लग रहे हैं, तो तुमको अगर दो नंबर पाँच नंबर पाना होगा, पाँच नंबर पाना होगा तो दो नंबर दे देंगे, एक नंबर दे देंगे, तो कोई फायदा है नहीं। इससे अच्छा है आप उन सारी चीज़ों को बढ़ा बढ़ा के लिखिएगा, ठीक है। साठ शब्द कर दीजिएगा, सत्तर शब्द कर दीजिएगा, अपने हिसाब से आप उन सारी चीज़ों को देखिएगा। पहला प्रश्न जो है मेरे प्यारे दोस्त उसमें किया गया है कि परिभाषित कीजिए, मतलब आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, दस चीज़ें, उनको आपको क्या करना है, परिभाषित करना है, उनकी परिभाषा बतानी है, वो क्या होती हैं, इन सारी चीज़ों को आपको पचास शब्दों में समेटना रहेगा। जैसे पहला ही प्रश्न आपका आ जाता है आहार आयोजन परिभाषित कीजिए, ठीक है, पोषक तत्व परिभाषित कीजिए, आहार परिभाषित कीजिए, आपको बताना रहेगा आहार क्या है, पोषक तत्व क्या है, ठीक है, इन्हीं सारी चीज़ों को बताना रहता है, ठीक है। उसी के बाद आ जाता है क्या आपका चौथा नंबर, उपचारात्मक आहार परिभाषित कीजिए, आईसीएमआर परिभाषित कीजिए। छठा नंबर, दैनिक प्रस्तावित मात्रा परिभाषित कीजिए, मतलब आपको दैनिक प्रस्तावित जो मात्रा होती है उसको परिभाषित करना रहेगा, बताना रहेगा, ठीक है। उसी प्रकार से नर्म आहार परिभाषित कीजिए, उच्च रक्तचाप चाप मतलब कह रहे हैं कि जो ब्लड प्रेशर होता है वो भी हाई वाला, उसको परिभाषित करना, ठीक है। पांच आहारीय समूह को परिभाषित कीजिए, रेशे को परिभाषित कीजिए। ये सारी चीज़ें आपको क्या करना रहेगा, परिभाषित करना रहेगा और 50 से 60 शब्दों में, 70 शब्दों में आप इन सारी चीज़ों को परिभाषित कर दीजिए, ठीक है। अब यहीं पे आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न समाप्त होता है और यहीं से आपका स्टार्ट हो जाता है कौन सा मेरे प्यारे दोस्त, तो लघु उत्तरीय प्रश्न खंड बा, ठीक है। यहाँ पे खंड बा लघु उत्तरीय प्रश्न आ जाता है। इसमें भी नोट करके कुछ दिया हुआ है, जैसे सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, मतलब आपको एक भी प्रश्न छोड़ना नहीं है, ठीक है। फिर कह रहा है प्रत्येक प्रश्न के उत्तर लगभग 200 शब्दों में हों, ठीक है। 200 शब्दों का अर्थात मतलब ये हो गया, आप समझ सकते हैं आ, आसान भाषा में तो दो सौ नब्बे, एक सौ नब्बे कर सकते हो, 210 भी चल सकता है, 220। तो आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है, 200 से कम नहीं रखना है। लगभग का मतलब थोड़ा आगे पीछे होता है, लेकिन आपको यहाँ पे आगे ही लेकर के चलना है, मतलब 200 शब्द से कम नहीं होंगे, 200 से ज़्यादा ही हो, 220, 230, ऐसे आप इन सारी चीज़ों को देख लीजिएगा। जैसे आपका दूसरा नंबर प्रश्न यहीं पे दे दिया जाता है क्या कि आप भोजन के भंडारण एवं प्रबंधन से क्या समझते हैं, मतलब जो भोजन का भंडारण होता है, इकट्ठा कर दिया जाता है, या भोजन को जो प्रबंध किया जाता है, इन सारी चीज़ों से आपको आप क्या समझते हैं, अपने शब्दों में लिखिएगा। मान लो अगर आपको ये प्रश्न नहीं आता तो अथवा करके नीचे दूसरा प्रश्न दे दिया गया है। कह रहा है ज्वार के समय किन पोषक तत्वों, कौन से, किन पोषक तत्वों को घटाना या बढ़ाना चाहिए, वो भी क्यों, अगर घटा बढ़ा रहे हैं तो क्यों बढ़ा रहे हैं, क्यों घटाएं। ज्वार का मतलब होता है बुखार, और जब आदमी को बुखार रख रहता है तो कौन सा पोषक तत्व है जो कम कर देना चाहिए और कौन सा पोषक तत्व है जो बढ़ा देना चाहिए। अगर आप घटा रहे हो तो क्यों घटा रहे हो और बढ़ा रहे हो तो क्यों घटा रहे हो, बढ़ा रहे हो, इन सारे प्रश्नों का जवाब आपको यहाँ पे देना रहेगा 200 शब्दों में। इसी प्रकार से आपका तीसरा प्रश्न आ जाता है, पूछ रहा है कि टाइफाइड ज्वार, देखो ज्वार का ही एक प्रकार होता है टाइफाइड ज्वार, उसमें पूछ रहा है कि आहार आयोजन कीजिए, मतलब आहार आयोजन आपको करना है। मान लो अगर वो आपको प्रश्न नहीं आता है तो अथवा करके एक प्रश्न और दे दिया जाता है, कौन सा, ज्वार के प्रकारों की व्याख्या कीजिए, जिसमें से एक प्रकार आपको अभी पता ही चल गया टाइफाइड ज्वार। इसी प्रकार से ज्वार के प्रकारों को आपको बताना रहेगा और प्रत्येक ज्वार के प्रकार के बारे में, जैसे आपने बता दिया कि ज्वार इतने प्रकार के होते हैं, फिर हेडिंग डालिए टाइफाइड ज्वार, इसकी विशेषता क्या होती है, इसमें किस किन चीज़ों की ज़्यादा हानि होती है, किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है, ये सारी चीज़ें आप बताएंगे तो आपका 200 शब्द क्या आप 250, 300, 500 शब्द भी आराम से आप पूरा कर ले जाएंगे, ठीक है। लेकिन आपको 210, 220, 230, मैक्सिमम 230 रखिएगा, ठीक है। ज़्यादा भी मत जाइएगा कि 200 शब्द बोलें तो 500 लिख डालो, 230 तक चलता है, ठीक है। 200 से 230 के बीच में रखिएगा अपने हिसाब से। इसी प्रकार से आगे देखिए मेरे प्यारे दोस्त, जो चौथा प्रश्न आ जाता है वो आ जाता है कि हल्का आहार। चौथे प्रश्न में पूछ रहा है हल्का आहार की विवेचना कीजिए। विवेचना कीजिए का मतलब होता है कि हल्का आहार क्या होता है, किस प्रकार से इनका प्रबंधन किया जाता है, किस प्रकार से। जैसे आप कभी देखे होंगे कि आपके यहाँ कोई बीमार पड़ा होगा तो डॉक्टर कहते होंगे कि हल्का भोजन दीजिएगा, पेट खराब हो जाए तो आदमी को क्या कहता है, हल्का भोजन, खिचड़ी वगैरह थोड़ा सा दे दीजिएगा। तो हल्के भोजन के बारे में आपको यहाँ पे बताना रहेगा, ठीक है। मान लो आपको हल्के भोजन के बारे में नहीं आता तो अथवा करके एक प्रश्न और दे दिया जाता है, कौन सा दिया है, नेफ्राई नेफ्राइटिस प्रथम के रोगी को किस प्रकार का आहार देना चाहिए एवं क्यों देना चाहिए, ठीक है। उनको आहार, अगर कोई किसी प्रकार का आहार अब आप बता रहे हो, मान लो इस प्रकार का आहार, हल्का भारी किस प्रकार का भोजन उनको देना चाहिए, तो उस प्रकार का आहार आपने बता दिया। तो अब हल्का आहार दे रहे हो तो क्यों दे रहे हो, भारी आहार दे रहे हो तो क्यों दे रहे हो, ये भी आपको क्या करना रहेगा, बताना रहेगा। इसी प्रकार से आपका पांचवा प्रश्न आ जाता है मेरे प्यारे दोस्त, इसमें पूछ रहा हृदय रोग किसे कहते हैं, ठीक है, क्या हृदय रोग किसे कहते हैं। उसके बाद ही आपको पता, आगे हम देख सकते हैं पूछ रहा है कि हृदय रोग किसे कहते हैं, तो ये आपको तो बताना ही रहेगा, एक मिनट, ठीक है, हृदय रोग आपको बताना रहेगा, ठीक है। उसके बाद पूछ रहा है एथिरोस्क, क्या एथिरो एथिरोस्क्लेरोसिस जो है कि आहार नियोजन के बारे में भी आपको क्या करना रहेगा, लिखना रहेगा। मान लो आपको ये प्रश्न नहीं आता है मेरे प्यारे दोस्त, तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपके सामने दूसरा प्रश्न अथवा करके दे दिया जाएगा और उसमें पूछ रहा है यकृत की बीमारियों को रोकने के लिए किस प्रकार का आहार प्रबंधन करना चाहिए। मतलब जो यकृत की बीमारियां होती हैं उनको अगर आप रोकना चाहते हैं तो किस प्रकार के आहार प्रबंधन करें कि जिससे यकृत की जो बीमारियां हैं वो रुक सके, ठीक है। इसके बारे में भी आपको 200 शब्दों में बताना रहेगा। उसी प्रकार से छठा नंबर प्रश्न आपके सामने आ जाता है कि दैनिक प्रस्तावित मात्रा क्या है, ठीक है, दैनिक प्रस्तावित मात्रा के बारे में आपको बताना रहेगा। और उसके बाद पूछ रहा है विवेचना कीजिए, मतलब बृहद रूप में आपको इन सारी चीज़ों को बताना रहेगा। 200 शब्दों में, 220, 230 इसी हिसाब से आप देखते रहिएगा। अथवा करके दे दिया जाता है, मान लो अगर आपको दैनिक प्रस्तावित नहीं आता है तो आप बता दें कि गुर्दे की बीमारियों का आहारीय प्रबंधन लिखिए। जो गुर्दे की बीमारी होता है उसमें किस प्रकार के आहार का सेवन करना चाहिए, किस प्रकार के आहार का सेवन नहीं करना चाहिए, अगर सेवन कर रहे हैं तो क्यों करना चाहिए, नहीं कर रहे हैं तो क्यों नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको बताना रहेगा, ये लघु उत्तरीय में, ठीक है। इसी प्रकार से मेरे प्यारे दोस्त आपका खंड नंबर सा अर्थात दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी स्टार्ट हो जाता है। इसमें देखिए नोट करके यहाँ पे भी आपको कुछ चीज, कोई चीज़ दे दी गई है। एक मिनट, एक मिनट, हल्का सा इसको ऊपर कर दें, हाँ अभी आप देख सकते हैं। अरे भाई साहब इधर आ जाओ आप, चलिए ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, इसमें भी नोट करके दिया गया है, कह रहा है किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, मतलब आपको सभी प्रश्नों के उत्तर नहीं देने हैं, जो भी प्रश्न दिए गए हैं उसमें से केवल दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर जो है फिर लगभग दे दिया गया और 500 शब्दों में लिखिए, मतलब आपको 510, 520, 530 शब्द कर देने रहेंगे, 500 से कम नहीं होने चाहिए, एक हिसाब से समझ सकते हैं। देखते हैं पहला जो आपका सातवां नंबर प्रश्न है वो कह रहा है कि पोषण की आवश्यकताओं के अनुसार वर्गीकृत करते हुए उपचारात्मक आहार की व्याख्या कीजिए। मान लो अगर आपको सातवां नंबर नहीं आ रहा है तो आठवां नंबर आप कर सकते हैं, क्योंकि आपको दो प्रश्न करने हैं, सभी को तो करने नहीं है। तो इसमें कह रहा है आहार आयोजन क्या है, ठीक है, ये आपको बताना रहेगा। उसके बाद आहार आयोजन के सिद्धांत एवं इसके महत्व की व्याख्या कीजिए। आहार आयोजन के कौन-कौन से सिद्धांत हैं और इसकी क्या, इसका क्या महत्व है, इन सारी चीज़ों को आपको क्या करना रहेगा, इस प्रश्न के अंतर्गत बताना रहेगा, ठीक है। आगे देखते हैं इसी प्रकार से दस न, एक आहार वाला हो गया, ठीक है। नौ नंबर प्रश्न आपके सामने आ जाता है कि अल्सर क्या है, अल्सर के विभिन्न प्रकार के प्रकारों के बारे में लिखिए, अल्सर के जितने भी प्रकार होते हैं उनके बारे में लिखिए, ठीक है। उसी, उसी के बाद देखिए क्या कह रहा है, पेस्टिक अल्सर के आहारीय प्रबंधन की व्याख्या कीजिए, ठीक है। आ, अल्सर का ही एक प्रकार होता है पेस्ट, आ, एक मिनट सॉरी प्रोनाउंसिएशन में दिक्कत हो रही तो उससे आप बिल्कुल घबराइएगा मत, अपने हिसाब से देख लीजिएगा। पेप्टिक लिखा है, ठीक है। पेप्टिक अल्सर जो होता है ये अल्सर का ही एक प्रकार होता है और उसमें कह रहा है आहारीय प्रबंधन, मतलब किस प्रकार का आहार वहाँ पे प्रबंध करना चाहिए उसकी भी क्या करना है, व्याख्या करना है, ठीक है। पाँच सौ शब्दों में करना है तो अच्छे से आपका हो जाएगा, I hope. पाँच सौ दस बीस तीस चल जाता है, ठीक है। उसी के बाद पूछ रहा है कि कब्ज क्या है, आपको बताना है कि कब्ज क्या है और कब्ज के आहारीय प्रबंधन के बारे में लिखिए, मतलब जो कब्ज में आहार किन प्रकार के आहारों का सेवन करना चाहिए, इन सारी चीज़ों को लिखना है, ठीक है। उसके बाद ही आगे बोल दिया गया है एवं रेशे किस प्रकार, किस प्रकार कब्ज से लाभप्रद है, जो रेशे हैं वो कब्ज, वो किस प्रकार कब्ज में लाभप्रद हैं ये भी आपको बताना है और इसकी व्याख्या भी करनी है, ठीक है। इसी प्रकार से आपका ग्यारहवां नंबर प्रश्न आ जाता है मेरे प्यारे दोस्त, वो क्या आ जाता है कि मधुमेह क्या है। मधुमेह का मतलब होता है शुगर, जो लोग कहते हैं कि इनको शुगर हो गया उसी को मधुमेह कहते हैं। तो मधुमेह क्या है ये भी आपको बताना है और इसके कौन-कौन से प्रकार हैं ये भी आपको बताना है, कितने प्रकार का होता है। और मधुमेह प्रथम टाइप का आहारीय प्रबंधन भी आपको क्या करना है मेरे प्यारे दोस्त, लिखना है। I hope ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आई होंगी, वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो फटाफट लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।